Hello friends, welcome back to Be Healthy channel. Be Healthy channel के इस नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, तेज़ धूप से बचने के लिए हम सनस्क्रीन क्रीम का इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद भी कभी-कभी टैनिंग हो जाती है। अगर आप भी इस समस्या से जूझ रहे हैं तो कुछ घरेलू उपाय से आप इन समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। हालांकि टैनिंग से पूरी तरह से एक ही बार में छुटकारा नहीं पाया जा सकता, इससे धीरे-धीरे ही राहत मिलती है। आइए अब दोस्तों जानते हैं कि टैनिंग होती क्यों है। दोस्तों, जब सूर्य की अल्ट्रावायलेट किरणें हमारी एपिडर्मिस की सबसे निचली सतह में जाती है तो उसमें मौजूद मेलानोसाइट सक्रिय हो जाते हैं। इसके वजह से मेलानिन नाम का हार्मोन का स्राव जो होता है बहुत ज़्यादा होने लग जाता है, जिससे ही हमारी स्किन सांवली होने लग जाती है, उसमें टैनिंग आ जाती है। अब आइए उन उपायों के बारे में जान लेते हैं जिसे आप बहुत ही आसानी से घर पे करके टैनिंग की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। नींबू के रस और चीनी से आप टैनिंग की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। नींबू में ब्लीच करने का जो प्राकृतिक गुण होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। इसके वजह से जो टैनिंग हमारे चेहरे पे आती है वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाती है। नींबू के रस और चीनी को मिला करके आप चेहरे पे लगा लीजिए, उसको सूखने के बाद अच्छे से पानी से धो लेंगे। इस प्रकार से आपकी जो टैनिंग है आपके चेहरे पे वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा एलोवेरा जेल का इस्तेमाल भी टैनिंग की समस्या से छुटकारा दिलाने में काफ़ी कामयाब साबित होता है। दोस्तों, एलोवेरा जेल को रात में सोते समय चेहरे पर लगा करके सुबह इसको धो लेंगे तो इससे भी काफ़ी आपको राहत मिलेगी। इसके अलावा आलू के प्रयोग से आप जो टैनिंग की समस्या है उससे छुटकारा पा सकते हैं। आलू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो एक प्राकृतिक ब्लीच की तरह काम करता है। आलू को पीसकर पेस्ट बनाएं और उसे पूरे चेहरे पर लगाकर 30 मिनट बाद ठंडे पानी से धो लें। इसमें नींबू का रस भी आप मिला सकते हैं। यह सनबर्न से हमें काफ़ी राहत दिलाता है। इसके साथ साथ आप दही का इस्तेमाल करके सूर्य की अल्ट्रावायलेट किरणें की वजह से जो आपके चेहरे में झाइयाँ, दाग धब्बे बन गए हैं या सन टैनिंग आ गई है उससे छुटकारा पा सकते हैं। दही में सन टैन से राहत पहुंचाने वाले गुण होते हैं जो हमारी त्वचा को ठंडक पहुंचाते हैं। इसके साथ साथ जो खुले रोम छिद्र होते हैं उसको भी टाइट करने का ये काम करता है। दही में बेसन और खीरे टमाटर का रस मिलाकर लगाने से भी टैनिंग से छुटकारा मिलता है। नहाने से पहले दही में टमाटर या नींबू का रस मिलाकर लगाने से भी काफ़ी लाभ मिलता है। इसके साथ साथ ही दोस्तों, खीरे का इस्तेमाल भी सनटैन से बचने के लिए एक उत्तम उपाय है। स्किन को कूल इफेक्ट देने के लिए खीरे का रस लगाना बहुत ही लाभदायक होता है। दो चम्मच खीरे के रस और एक चम्मच नींबू के रस में चुटकी भर हल्दी मिला करके आप चेहरे पे लगाएं। 30 मिनट बाद ठंडे पानी से धो लें तो इससे बहुत ही ज़्यादा आपके चेहरे में राहत मिलती है। उसमें जो टैनिंग आई है वो ख़त्म हो जाती है और चेहरे में एक अलग प्रकार का निखार आ जाता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से इन उपायों को करके आप सन टैनिंग से बच सकते हैं, आप अपने चेहरे में गोरा निखार ला सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसी ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सब्सक्रिप्शन के साथ साथ बेल आइकन को जरूर टच कर दें, जिससे कि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और उस वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। दोस्तों, मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।